हेलो डियर फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल net jrf adda में। फ्रेंड्स, मैं सोनम और आप सब कैसे हो? I hope कि आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे Madan Mohan Malviya university of technology, जो कि यूपी स्टेट के गोरखपुर यूनिवर्सिटी में है, जहां से PHD ADMISSION के लिए नोटिफिकेशन जारी हुई है। तो इसमें के नोटिफिकेशन पर हम फ्रेंड्स ब्राइफली डिस्कशन करेंगे। और उससे पहले ये बता दें फ्रेंड्स कि ये जो यूनिवर्सिटी है बहुत ही अच्छी यूनिवर्सिटी, फेमस यूनिवर्सिटी है। और फ्रेंड्स, यदि आप मेरे क्लास में नए हैं तो इस तरह की नोटिफिकेशन के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिए। तो चलिए नोटिफिकेशन को देखते हैं। ये इस यूनिवर्सिटी की एडमिशन ब्रोचर है फ्रेंड्स। तो चलिए इसमें ऑल इन्फॉर्मेशन को देखते हैं। नीचे इसमें सबसे पहले बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट्स की। तो फ्रेंड्स, इस एप्लीकेशन की ऑनलाइन स्टार्टिंग हुई है नौ जनवरी से ही और लास्ट डेट्स की है तेईस जनवरी तक आप ऑनलाइन कर पाएंगे। और जो आपका एडमिट कार्ड इशू होगा या फिर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या क्वालिफाइंग डिग्री इशू किया जाएगा तो आपको through M M M U T portal पर किया जाएगा फ्रेंड्स। और जो आपका रिटन टेस्ट होगा फ्रेंड्स तो वो सत्ताईस जनवरी को होगा। और जो इसका टाइम ड्यूरेशन होगा फ्रेंड्स वो थ्री आवर्स का टाइम ड्यूरेशन होगा। इसमें टू पार्ट्स होंगे। फर्स्ट पार्ट में आपका पेपर वन जो सबके लिए कॉमन होता है रिसर्च मेथोडोलॉजी, और पेपर टू रहेगा सब्जेक्ट स्पेसिफिक। फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन दोनों के होंगे, एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन होंगे। और इसमें बात करें तो जो लिस्ट आएगी फ्रेंड्स इसकी, तो लिस्ट आई आ जाएगी सत्ताईस जनवरी को ही, जो एलिजिबल कैंडिडेट्स होंगे इंटरव्यू के लिए। और इसके साथ वेरिफिकेशन होगा ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स का, कब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के लिए कि क्वालिफाइंग डिग्री बिफोर इंटरव्यू से पहले ही, क्योंकि उसी दिन इंटरव्यू भी है तो अट्ठाईस जनवरी को है वो। और जो एलिजिबल होंगे कैंडिडेट्स, क्योंकि उसमें डॉक्यूमेंट भी देखा जाएगा, तो वो कैंडिडेट से इंटरव्यू में जाएंगे अट्ठाईस जनवरी को ही। और इसके अलावा फ्रेंड्स दिया है कि the above dates are tentative हैं, तो यानी कि अस्थायी हैं, इसमें चेंजिंग हो सकती है फ्रेंड्स। और किसी भी अपडेट के लिए यानी कि इसमें जो चेंज होगा तो आप इसके यूनिवर्सिटी के वेबसाइट से विजिट करते रहिए, आप बराबर चेक करते रहिए। और इसके बारे में बात करें फ्रेंड्स तो इसमें जो अबाउट the PhD programme के बारे में दिया है रिसर्च वैकेंसीज फ्रेंड्स, तो इसमें दिया है दो पार्ट हैं इसमें available seats in one year. तो प्रोग्राम डिपार्टमेंट की बात करें तो इसमें डिपार्टमेंट वाइज दो जो दिया है फ्रेंड्स, फर्स्ट में दिया है कि research scholars with university fellowship, ये फेलोशिप वाले हैं और ये सेल्फ फाइनेंस्ड वाले हैं जो खुद के पैसे से पढ़ेंगे, इन्हें किस, किसी प्रकार का स्कॉलरशिप नहीं प्रदान किया जाएगा। तो इसमें है सिविल इंजीनियरिंग है, information technology and computer application है, इनकी अलग अलग सीट दी, दी गई है फ्रेंड्स। तो और इधर इनकी दी गई है। और इसमें बात करें इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है, मैकेनिकल इंजीनियरिंग है, केमिकल इंजीनियरिंग है, फिजिक्स एंड मटेरियल साइंस है, मैथमेटिक्स एंड साइंटिफिक कंप्यूटर है। इसके अलावा मैनेजमेंट स्टडीज़ है, humanities and social sciences, English है। और इसमें जो टोटल सीट्स है फ्रेंड्स, इसमें ट्वेंटी थ्री है, इसमें थर्टी थ्री है। इस तरह टोटल सीट जो आपकी फिफ्टी सिक्स सीट है। और फ्रेंड्स इसमें बात करते हैं और भी, तो इसमें जो रिजर्वेशन मिलेगा फ्रेंड्स तो यूपी गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग मिलेगा। और इसमें बात की गई है कि यदि रिजर्व कैंडिडेट्स के द्वारा ये सीट्स फुल नहीं होगी तो अनरिजर्व कैटेगरी कैटेगरी के द्वारा इस सीट्स को फुल किया जाएगा फ्रेंड्स। और बात करें इसमें एलिजिबिलिटी की, तो एलिजिबिलिटी इसमें जो इंजीनियरिंग टेक्नोलॉजी की दिया है तो मास्टर डिग्री आपका दिया है सिक्सटी परसेंट और science humanities and social science management वालों के लिए फिफ्टी परसेंट दिया है। और इसमें direct PhD program full time की बात की गई है फ्रेंड्स कि जो कैंडिडेट्स है बैचलर डिग्री सेवेंटी फाइव परसेंट के साथ क्वालिफाइड किए हैं तो वो एलिजिबल हैं इसके लिए, इस फॉर्म को फिल करने के लिए। और इसके अलावा फ्रेंड्स बात करें ब्रॉड एरिया ऑफ पीएचडी, तो ये इसकी एरिया है फ्रेंड्स, इसमें से आप किसी भी टॉपिक को चुन सकते हैं, डिपार्टमेंट वाइज दिया है आपका, जिसमें भी इंटरेस्ट ही होगा जिस रिसर्च के लिए आप उसको चूज कर सकते हैं। तो इधर भी दे दिया है। मोड ऑफ एडमिशन की बात करें तो फ्रेंड्स इसमें फुल टाइम रिसर्च स्कॉलरशिप वे होंगे किन कैंडिडेट्स को जो किसी असिस्टेंटशिप या स्कॉलरशिप के लिए एलिजिबल होंगे। और फ्रेंड्स इसमें सभी कैंडिडेट्स को एंट्रेंस टेस्ट देना अनिवार्य है, कोई भी एग्जाम्प्टेड कैटेगरी में नहीं होंगे, चाहे वो किसी नेट या सेट ही एग्जाम को क्वालिफाई किए हों फिर भी। और इसमें सेल्फ फाइनेंस में वे होंगे जो कि अपने खुद के पैसे से पढ़ेंगे फ्रेंड्स, उनको किसी प्रकार का स्कॉलरशिप प्रदान नहीं किया जाएगा। और दिया है कि इसमें जो यूनिवर्सिटी है उनको एडमिट दे सकती है रिसर्च वो स्कॉलरशिप के लिए ऐसे कैंडिडेट्स को जो कि इंटरव्यू पर बेस होगा, किसमें, स्पॉन्सरिंग एजेंसियों में, तो उसमें मिल सकता है। और यूनिवर्सिटी सबसे पहले क्या करेगी, जो खुद के पीजी परसुइंग स्टूडेंट्स हैं उनको एडमिट दे सकती है यदि उन्होंने क्या क्वालिफाइड किया हो एवं नेशनल लेवल टेस्ट को, तो सबसे पहले उन्हीं को ही एडमिट देगी। और इसके अलावा फ्रेंड्स इसमें रिजर्वेशन रिलैक्सेशन की बात करें तो रिजर्वेशन जो है रिलैक्सेशन है फाइव परसेंट की S C S T E W S और ओ बी सी कैटेगरी के लिए गजट नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग फ्रेंड्स फाइव परसेंट की मार्क्स या फिर इसके इक्विवेलेंट जो ग्रेड होंगे उस पर। और इसमें फाइव परसेंट की रिलैक्सेशन दी गई है S C S T O B C E W S category वालों के लिए as per the decision of the commission. और इसके अलावा जो कैटेगरी है, कैटेगरी वाइज रिजर्वेशन मिला है फ्रेंड्स, ये यूपी वालों के लिए है केवल। एससी की है twenty one percent, S T की है टू परसेंट, ओ बी सी की है twenty seven percent, E W S की है टेन परसेंट की रिजर्वेशन है। और ये मेडिकल टेस्ट भी होगा फ्रेंड्स।
इसमें दिया है कि जो रिजर्वेशन मिलेगी यूनिवर्सिटी लेवल पर तो ये मेडिकल टेस्ट पर होगा, जैसे कि हाइट है, वाइट है, चेस्ट मेजरमेंट है, हार्ट एंड लंग्स है, हार्निया, हाइड्रोसील है, पिल्स है, विजन है, हियरिंग है, फिजिकली हैंडीकैप्ड डिजेबल है, तो इस पर भी बेस्ड होगा। और बात करें सिलेक्शन प्रोसीजर फॉर एडमिशन, तो फ्रेंड्स इसमें जो पेपर होता है आपका तो एक साल में दो बार होता है, सिक्स मंथ पर, जनवरी और जुलाई में होता है। और जो इसकी एप्लीकेशन अवेलेबल होती है तो वो नवंबर और मई में अवेलेबल होती है। और इसके अलावा फ्रेंड्स जो इसमें पेपर होते हैं तो ऊपर भी जैसे बताया कि हंड्रेड क्वेश्चन होते हैं हंड्रेड मार्क्स के और फिफ्टी फिफ्टी परसेंट के क्वेश्चन होते हैं। रिसर्च मेथोडोलॉजी है फिफ्टी परसेंट का, फिफ्टी परसेंट का आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक होता है। थ्री आवर्स का टाइम ड्यूरेशन होता है फ्रेंड्स। इसके अलावा फ्रेंड्स बात करें तो जो है पीएचडी जो रिटन टेस्ट होगा वो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा और जो एवरी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होगा वो वन मार्क का करेक्ट आंसर का होगा। और इसमें फ्रेंड्स और भी बातें की गई हैं, जैसे कि each objective type question will have one correct answer, the answer would will be considered correct only in the appropriate choice in indicated in the answer. और इसमें किसी प्रकार का नो निगेटिव मार्क यानी कि कोई निगेटिव मार्क नहीं होगा, पर फ्रेंड्स जिस क्वेश्चन को आप छोड़ देंगे तो उस पर आपका जीरो मार्क बनेगा। और दिया है कि जो आंसर करेंगे वो पॉइंट पेन से यानी कि ब्लैक या ब्लू से ही केवल करेंगे। और इनमें all notification in connection with PhD admission 2024 January shall be made available on the university official website पर, तो इसको आप देखते रहना फ्रेंड्स। और इसमें जो कैंडिडेट्स सिक्योर करेंगे किस पर, fifty percent above the average marks आप top five candidates shall be eligible, यानी कि पर डिपार्टमेंट से एक डिपार्टमेंट से फाइव कैंडिडेट्स को चुना जाएगा किसके लिए, इंटरव्यू के लिए, जो टॉप फाइव कैंडिडेट्स होंगे। और जो वेटेज परसेंटेज बनेगा तो फ्रेंड्स परसेंटेज जो बनेगा आपका सेवेंटी परसेंटेज वेटेज बनेगा उसका आपके एंट्रेंस टेस्ट का, और थर्टी परसेंट वेटेज बनेगा आपके इंटरव्यू परफॉर्मेंस का। और जो एलिजिबल कैंडिडेट्स होंगे तो वो उनको एडमिट मिलेगा particular department of the basis of cumulative merit पर, यानी कि बोथ है दोनों की, यानी कि टेस्ट और इंटरव्यू दोनों को मिला करके। और ये जो बात करें फ्रेंड्स इसमें बात करते हैं और जैसे फीस स्ट्रक्चर दिया है तो फीस स्ट्रक्चर में जैसे कि दिया है जो पीएचडी होल्डर्स हैं यानी कि हॉस्टल वाले तो उनकी है पचासी हज़ार छः सौ और नॉन हॉस्टल वाले की इकसठ हज़ार छः सौ तक की है। और इंक्लूसिव ऑफ रिफंडेबल ये इसके लिए है दस हज़ार against university and hostel tuition money. और जो फाइव थाउजेंड है ये इसके लिए है फ्रेंड्स कि इंक्लूसिव आप इसमें क्या करेगा refundable five thousand against university tuition money. और इसमें friends procedure of online application की दिया है तो इसको भी देख लेना कि क्या प्रोसीडर है।
इसके अलावा और भी बातें हैं नीचे कि फ्रेंड्स इसमें जो स्टेप दिया है कि ओपन अप्लीकेंट्स रजिस्ट्रेशन पेज कैसे करेंगे, न्यू रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, इसके साथ है लॉगिन कैसे करना है, और भी प्रोफाइल सिलेक्शन प्रोग्राम दिया है। तो इसमें सिलेक्शन प्रोग्राम में क्या क्या टिप्स हैं ये भी इम्पोर्टेंट है। पेमेंट्स है, पेमेंट की बात करें तो फ्रेंड्स इसमें जो इसका एप्लीकेशन फ़ीस है पच्चीस सौ रुपये है जनरल ओबीसी की और बारह सौ पचास रुपये है other category S C S T और फीमेल कैंडिडेट्स की। और बात करें प्रिंट आउट तो फ्रेंड्स आपको इसका प्रिंट आउट लेना भी ज़रूरी है, यानी कि जब आप इस फार्म को फिल करेंगे तो एप्लीकेशन फार्म की प्रिंट आउट निकालना आपके लिए ज़रूरी रहेगा। और इसके अलावा जो आपका डाउनलोड एडमिट कार्ड होगा तो इसमें भी दिया है eligible applicants can download their admit card for same dashboard, यानी कि वही कैंडिडेट्स इसके इसको डाउनलोड कर पाएंगे जो एलिजिबल होंगे, यानी कि जब आपका लिस्ट आएगा तो उसमें पता चलेगा आप एलिजिबल हैं कि नहीं। और इसके अलावा सपोर्ट के लिए आप इस ईमेल से विजिट कर सकते हैं फ्रेंड्स, किसी भी प्रकार के सपोर्ट के। और ये दिया है रिफंड आप फीस का स्ट्रक्चर इम्पोर्टेंट इस स्ट्रक्चर दिया है, इसको देख लेना। और बात करते हैं इसमें तो ये दिया है फ्रेंड्स आपके कांटेक्ट नंबर दिया है, किसी प्रकार के हेल्प के लिए यहाँ से कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर इससे कर सकते हैं। और इतने सर्टिफिकेट की ज़रूरत होगी तो इसको भी देख लेना क्या क्या सर्टिफिकेट है जो इम्पोर्टेंट है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज ही की रही इतनी इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन, फिर मिलेंगे आपसे न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। यदि आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए।